परफेक्ट बॉडी, जीरो साइज फिगर और स्लिम ट्रिम फिगर पाने की चाह में आज ज़्यादातर महिलाएं खुद को भूखा रख रही हैं। परफेक्ट बॉडी बनाना और उसे सदाबहार बरकरार रखने का प्रेशर इतना ज़्यादा है कि महिलाएं शरीर को फिट करने में अपनी पूरी ताकत झोंक देती हैं। यहाँ तक कि उन्हें यह भी महसूस नहीं होता कि वे एनोरेक्सिया की शिकार हो रही हैं। हाल ही में एक्ट्रेस श्वेता तिवारी सेट पर बेहोश हो गई थीं। इसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती करना पड़ा था। इस मामले में श्वेता के पति अभिनव कोहली ने उनकी बीमारी पर तंज कसते हुए इंस्टाग्राम पर लिखा, एक्टर ज्यादा बॉडी बनाने और सुंदर दिखने के चक्कर में बीमार पड़ते हैं। बता दें कि श्वेता तिवारी ने हाल ही में खतरों के खिलाड़ी शो से पहले 10 किलो वजन घटाया था। 40 साल की श्वेता ने इससे पहले फोटोशूट भी कराया था, जिसमें वह काफी पतली और नए अंदाज में नजर आई थीं। पतले होने के लिए श्वेता ने high fiber food diet खाने के लेकर कई तरीके अपनाए, लेकिन ज़्यादा दिन तक इस तरह की डाइट को फॉलो करना आसान नहीं होता। शरीर को फिट बनाने की प्रेशर में ईटिंग डिसऑर्डर से लेकर एनोरेक्सिया और बॉडी डिस्फॉर्मिक डिसऑर्डर, बुलीमिया जैसी भयानक बीमारियां झेलती हैं। तो आइए पहले यह जानते हैं कि एनोरेक्सिया क्या होता है। एनोरेक्सिया एक मानसिक बीमारी है जिसमें मरीज अपने वजन बढ़ने को लेकर काफ़ी सीरियस होता है। उन्हें लगने लगता है कि अगर वह खाना खाएंगे तो बहुत जल्द मोटे हो जाएंगे और इस कारण वे खाना छोड़ देते हैं। बहुत कठिन Dieting करते हैं और गलत समय पर खाना खाते हैं। उन्हें अपने वजन की इतनी ज़्यादा चिंता होती है कि वे कई बार जीने लायक खाना पीना भी छोड़ देते हैं, जिससे उनका शरीर लगातार कमज़ोर पड़ता जाता है। सही समय पर इलाज न कराने पर एनोरेक्सिया जानलेवा भी साबित हो सकता है। एनोरेक्सिया और अन्य ईटिंग डिसऑर्डर बीमारियों से पीड़ित 20% केस में मौत के मामले सामने आए हैं, जिसमें ज़्यादातर लड़कियां 15 से 24 उम्र की पाई गई हैं। दुनिया में करीब 3,905 मिलियन महिलाएं हैं, जिसमें से 1.7% महिलाएं Dieting करती हैं। ईटिंग डिसऑर्डर पर काम कर रही संस्था मिरासोल की रिपोर्ट के मुताबिक 43 मिलियन महिलाएं पतले होने के लिए और 26 मिलियन महिलाएं अपने Body Shape को बरकरार रखने के लिए Dieting करती हैं। इस तरह दुनिया भर में करीब 69 मिलियन महिलाएं खुद को परफेक्ट बॉडी के ढांचे में डालने के लिए भूखी रहती हैं। इसमें से 1% महिलाएं एनोरेक्सिया का शिकार होती हैं। दुनिया भर में महिलाएं ही सबसे ज़्यादा एनोरेक्सिया का शिकार हो रही हैं। इसका कारण बताते हुए मैक्स हॉस्पिटल की साइकाट्रिस्ट डॉक्टर सौम्या मुदगल ने कहा कि दुनिया भर में केवल 0.3% पुरुषों के मुकाबले 1% महिलाएं एनोरेक्सिया से पीड़ित हैं। समाज की सोच ही इन आंकड़ों के पीछे का मुख्य कारण है।
जहां महिलाओं से उम्मीद ये की जाती है कि उन्हें स्लिम एंड ट्रिम होना चाहिए, उन्हें पतला होने को मजबूर किया जाता है, जबकि पुरुषों से यह उम्मीद की जाती है कि उन्हें फिजिकली फिट होना ज़रूरी है। बुली करने के मामले में महिलाएं सॉफ्ट टारगेट होती हैं, इसलिए उन पर इसका ज़्यादा असर पड़ता है। महिलाओं की ऐसी बॉडी इमेज देख छोटी उम्र से ही लड़कियां उस तय बॉडी इमेज में खुद को फिट करने लग जाती हैं और इस प्रोसेस में कई बार सेल्फ हार्म करती हैं और टॉर्चर सहती हैं। अब आइए जानते हैं कि एनोरेक्सिया के लक्षण क्या-क्या हैं। ऐसी महिलाओं का वजन बहुत ही कम होता है, बाल भी कमज़ोर होते हैं, कई बार बालों का रंग बदलकर ब्राउन हो जाता है, स्किन बहुत पतली होती है, चेहरा बहुत पतला और कमज़ोर होता है। ऐसी महिलाएं चिड़चिड़ी रहती हैं। अगर उनसे खान के लिए पूछा जाए तो वो अच्छे से उसका जवाब नहीं दे पाती। एनोरेक्सिया दो प्रकार का होता है। पहला एनोरेक्सिया नर्वोसा, इसमें व्यक्ति खुद ही ज़्यादा खाना नहीं खाता। दूसरा एनोरेक्सिया नर्वोसा बुलिमिक, इसमें व्यक्ति को फोर्स किया जाता है या फिर वह बहुत भूखा होने पर खाना खाता है, लेकिन बाद में उल्टी कर सारा खाना शरीर से बाहर निकाल देता है। ऐसी महिलाएं खाना खाने से इनकार कर देती हैं। अगर खाना खा भी लेती हैं तो उसके बाद घंटों टॉयलेट में बैठी रहती हैं ताकि उल्टी कर सकें। कई महिलाओं की मेंस्ट्रुअल साइकिल बिगड़ जाती है और कई केस में पीरियड्स बंद हो जाते हैं। मल्टीपल हार्मोनल इश्यूज भी हो सकते हैं। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंस और पीयर प्रेशर इसकी सबसे बड़ी वजह है। Zero size figure, perfect figure, लड़की की बॉडी फॉर्म, लड़की की बॉडी में कर्व होने चाहिए, मोटा होना बुरा है, जैसे बॉडी इमेज कमेंट्स फिल्म और ग्लैमर वर्ल्ड से होते हुए सोशल मीडिया के जरिए आम लड़कियों के टेबल और टॉयलेट तक पहुंच चुके हैं। साइकाइट्रिस्ट मानते हैं कि परफेक्ट साइज में फिट होने का बोझ सबसे ज़्यादा महिलाओं के ऊपर होता है। इस इमेज में फिट न होने वाली महिलाओं और यंग लड़कियों को समाज में लोग सबसे ज़्यादा बुली करते हैं। नतीजा यह है कि हंसने, खेलने और खाने पीने की उम्र में लड़कियां अपने हर निवाले के साथ कैलोरी काउंट करने लग जाती हैं और अंत में बॉडी डिस्फॉर्मिक डिसऑर्डर और एनोरेक्सिया जैसी खतरनाक बीमारी का शिकार होती हैं। एनोरेक्सिया से निकलने के लिए सबसे ज़रूरी मेंटल हेल्थ केयर है। ऐसे लोगों को साइकाइट्रिस्ट से तत्काल मिलना चाहिए। इसके अलावा न्यूट्रिशियस डाइट लेना चाहिए। एनोरेक्सिया के पेशेंट में ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स और विटामिन्स की कमी होती है, इसलिए उन्हें हेल्दी डाइट लेना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए वे न्यूट्रिशनिस्ट की सलाह ले सकते हैं। पेशेंट के साथ ऐसे लोग होने चाहिए जो उनको न्यूट्रिशन से भरा खाना खिला सके। बॉडी इमेज को लेकर परेशान महिलाएं कई बार डिप्रेशन में भी चले जाती हैं, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि पेशेंट की फैमिली और फ्रेंड ग्रुप के लोग उन्हें पॉजिटिव फील करने में मदद करें। ज़्यादा दिक्कत होने पर पेशेंट को मेडिकल ट्रीटमेंट लेने से डरना नहीं चाहिए। एनोरेक्सिया के केस में देखा गया है कि पेशेंट खाने को लेकर एक अलग धारणा बना लेती है, इसलिए उन्हें पुराने अनुभव को हटाना होगा।
इसके लिए वे थेरेपी ले सकती हैं, खुद के बारे में पॉजिटिव फील करें और खाने से डरें नहीं। ट्रीटमेंट के दौरान इस बात का ध्यान रखें कि पेशेंट का वज़न उनकी उम्र के हिसाब से बढ़ाया जाए, क्योंकि एनोरेक्सिया का इलाज करते समय ये भी ध्यान देना है कि हम उन्हें मोटा होने के लिए भी प्रमोट ना करें, क्योंकि इससे उन्हें भविष्य में और भी परेशानी हो सकती है। ईटिंग डिसऑर्डर का शिकार महिलाओं में श्वेता तिवारी से पहले ऋचा चड्ढा का नाम आता है। फुकरे गर्ल ऋचा चड्ढा ने साल 2016 में एक शो के दौरान बताया था कि जब वह फिल्म इंडस्ट्री में आई तो लोग उन्हें वजन घटाने की बजाय बढ़ाने के लिए कहते थे, क्योंकि वे काफ़ी पतली थीं। उन्हें लिप्स बड़े करने, नाक ठीक करने और पपी फैट कम करने और नकली नाखून, नकली पलकें आदि कई चीज़ें फॉलो करने को कहा गया। वे इन ब्यूटी स्टैंडर्ड में इतना फंस चुकी थीं कि एक समय पर रोजाना खाना खाकर उल्टी करना उनका रूटीन बन चुका था। ऋचा बुलीमिया से पीड़ित थीं और काफ़ी समय बाद सही हो पाईं। वहीं अंतर्राष्ट्रीय जगत की बात करें तो प्रिंसेस डायना का नाम इनमें सबसे पहले आता है। ब्रिटिश रॉयल परिवार की सदस्य और वेल्स की राजकुमारी डायना की खूबसूरती की पूरी दुनिया दीवानी थी। उनकी एक झलक पाने के लिए हजारों कैमरामैन और मीडिया दिन रात उनका पीछा करते थे। ये देख कोई भी यही सोचेगा कि इतना पॉपुलर होने पर डायना को खुश होना चाहिए, लेकिन हकीकत इससे बिल्कुल अलग है। प्रिंसेस डायना एनोरेक्सिया बीमारी की शिकार थी। स्ट्रेस में खाना खाने के बाद वे उल्टी कर उसे बाहर निकाल देती थी। हाल ही में ब्रिटिश परिवार की जिंदगी पर आधारित सीरीज द क्राउन में इसके कई दृश्य दिखाए गए हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।